बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Sir Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में मैं एक सिक्वल पार्ट लेके आया हूँ, solution of paper 2019 first year mathematics karachi board section A multiple choice question solve कर रहे हैं हम। और आज के लेक्चर में हम लास्ट 5 mcqs सॉल्व करेंगे 16, 17, 18, 19 एंड 20। तो बढ़ते हैं अपने mcqs की जानिब। हमारे पास 16 mcqs पूछा जा रहा है, the in radius R of a triangle ABC is equal to किसके बराबर होता है, फॉर्मूला पूछा है। चैप्टर नंबर 12 solution of triangle का टॉपिक है और इसकी एक्सरसाइज है 12.5, उससे रिलेटेड जो है चीज़ें पूछी जा रही हैं। अब पहले मैं डिफाइन कर देता हूँ इन रेडियस होता क्या है। यहाँ देखिए रफ वर्क में इन रेडियस, अगर मैं एक ट्राइंगल ड्रॉ करता हूं और ट्राइंगल के अंदर एक सर्किल ड्रॉ करता हूं और इस सर्किल की खासियत ये होगी कि ये इस ट्राइंगल की तीनों साइड से टच करता हुआ जाएगा अंदर। ये कहलाता है इन सर्किल। क्या कहलाता है? इन सर्किल। अच्छा, इसका एक सेंटर पॉइंट भी होगा सर्किल का, और जब सर्किल का सेंटर पॉइंट होगा तो इसका रेडियस भी होगा। ये, ये इसका रेडियस है। इस रेडियस को कहते हैं स्मॉल आर और इसका ही नाम कहलाता है इन रेडियस। क्या होता है? इन रेडियस। और इसका फॉर्मूला होता है हमारे पास डेल्टा ओवर एस। क्या होता है? डेल्टा ओवर एस होता है। अब आप चेक कर लें अपने ऑप्शंस में, पहला है डेल्टा एस, सेकंड है डेल्टा ओवर एस, तो इसका मतलब है सेकंड आपके पास राइट फॉर्मूला बन गया इसका। इस सॉल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। इसके बाद हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट mcqs की जानिब। अ, इसको हमें सॉल्व करना होगा, इसलिए मैं ये रफ वर्क यहाँ पे रिमूव कर रहा हूँ।
ये कह रहे हैं cos 90 cos 30 minus sine 90 sine 30, इसको सॉल्व करके बताएं। तो देखते हैं, यहाँ पे देखिएगा, अगर मैं यहाँ पे यूँ लिखूँ कि cos 90 डिग्री, इसके अलावा cos 30 degree minus sine 90 degree और साइन 30 डिग्री। अब एक फॉर्मूला याद कीजिए आप लोग, हमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है cos alpha cos beta minus sine alpha sine beta. तो ये फॉर्मूला क्या था, यहां पे लिख भी देता हूं मैं कि cos अल्फा प्लस बीटा बराबर होता था cos alpha cos beta minus sine alpha sine beta. तो बेसिकली तौर पे ये शक्ल जो है वो इससे मिल रही है, तो हम क्या करेंगे, इसको फॉर्मूले में बंद कर देंगे, कॉस अल्फा प्लस बीटा कर देंगे। तो इट्स मीन दैट ये हो जाएगा cos 90 degree plus beta angle क्या है 30 डिग्री, और कॉस क्या बन गया ये 120 डिग्री, 90 प्लस 30 120 डिग्री होता है। कॉस 120 की वैल्यू आप जब कैलकुलेटर से निकालेंगे वो आएगा माइनस वन अपॉइंट टू। क्या आएगा? माइनस वन अपॉइंट टू आएगा। ये वैल्यूज आपको ज़ुबानी याद भी होनी चाहिए और आप कैलकुलेटर की मदद से आराम से निकाल सकते हैं। माइनस वन अपॉइंट टू या माइनस पॉइंट फाइव भी दे सकता है, तो माइनस पॉइंट फाइव का मतलब माइनस वन अपॉइंट टू होता है। अब ऑप्शंस में देख लें, पहला ऑप्शन है वन अपॉइंट टू, फिर minus root three upon two, root three upon two और लास्ट ऑप्शन है माइनस वन अपॉइंट टू। तो ये आपका राइट आंसर हो गया। इस सोल्यूशन को आप नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। इसके बाद मैं इसको रिमूव कर रहा हूं ताकि मैं नेक्स्ट mcqs को सॉल्व कर सकूं। अब नेक्स्ट mcq है 18, ये कह रहा है if in a GP, GP का टॉपिक आ गया है तो जाहिर सी बात है चैप्टर नंबर 6 से ताल्लुक है इसका सीक्वेंस सीरीज का। अब ए की वैल्यू दी हुई 3 एंड आर की वैल्यू टू अपॉइंट थ्री दी हुई है, देन एस इन्फिनिटी, ये इन्फिनाइट ज्योमेट्रिक सीरीज का टॉपिक है, एक्सरसाइज नंबर 6.6 से इसका ताल्लुक है। अब यहाँ पे ये काम करेंगे कि हमें सिर्फ एस इन्फिनिटी कैलकुलेट करना है, तो फॉर्मूला यहाँ पे याद होना चाहिए आपको। एस इन्फिनिटी का formula A upon one minus R होता है। इसमें वैल्यूज पुट डाउन करें और सिंप्लीफाई करें। ए की वैल्यू क्या है 3 डिवाइड बाय 1 माइनस आर की वैल्यू क्या है टू अपॉन थ्री, नीचे ले लेंगे एलसीएम, तो देखिए थ्री ओवर थ्री वन ज़ा थ्री माइनस टू ओवर थ्री, फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन आ गया, ये थ्री रिवर्स मल्टीप्लाई होगा ऊपर थ्री से, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा, divide by three minus two क्या हो जाएगा वन, और नाइन को वन से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, रिजल्ट नाइन आ जाएगा। अब हम देखते हैं कि ऑप्शंस में ये नाइन कहाँ पे लाई कर रहा है। तो देखिए ऑप्शंस, इसका, इसका पहला ऑप्शन नाइन मिल रहा है, तो आपका पहले ऑप्शन राइट हो गया, इसको राइट टिक कर दीजिए और इस सोल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। अब मैं इसको रिमूव करता हूँ और नेक्स्ट mcqs की जाने पड़ता हूँ। नेक्स्ट mcqs में मुझसे पूछा जा रहा है nineteen, the number of ways in which five persons can be seated in a row. एक रो में पांच लोगों को आप किस तरीके से बिठा सकते हैं या वो पांच लोग एक रो में किस तरीके से बैठ सकते हैं। इसका ताल्लुक आपके पास चैप्टर नंबर सेवन से है और एक्सरसाइज नंबर सेवन पॉइंट वन और सेवन पॉइंट टू परमुटेशन का केस है ये। तो अब ज़रा देखते हैं, आपके पास पांच पर्सन हैं, एन इज इक्वल टू फाइव, और पांच के पांच पर्सन नॉन रिपीटेड हैं। जाहिर सी बात है हर शख्स की शक्ल एक दूसरे से डिफरेंट है, तो इसका मतलब है यहाँ पे फाइव केसेस हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव। मिसाल के तौर पे रॉ में ये पांच सीटें लगी हुई हैं और हमें इन पांच जो पर्सन है उनको बैठाना है। तो मैं क्या करूँगा कि पहला ऑप्शन इस्तेमाल करूँगा, पहली सीट पे इन पांच में से कोई एक बंदा बैठ सकता है, ठीक है, पहला पर्सन भी बैठ सकता है, दूसरा भी बैठ सकता है, तीसरा भी हो सकता है, चौथा भी हो सकता है, पांचवा। इसका मतलब है इसको फिल करने की कितनी तरीके हैं, पांच तरीके, पांच तरीके हो गए। अच्छा, अब इसके बाद जो शख्स इसमें बैठ गया, अब एक माइनस कर दें, फाइव में से एक माइनस कर देंगे फोर। अब अगर मुझे दूसरी जगह को फिल करना है तो मेरे पास चार चॉइसेस हैं, ये चार में से कोई एक बंदा बैठाऊंगा, तो इसको फिल करने के कितने तरीके हो गए, चार, क्योंकि उन चार में से कोई एक बैठेगा, तो चार तरीके हो गए। अब ये जगह भी फिल हो गई, एक बंदा हटा दें इसमें से, कितना हो गया, तीन बचे। अब इस जगह को फिल करने के कितने तरीके हो गए, तीन तरीके हो गए, क्योंकि तीन बंदे हैं आपके पास। फिर एक लेस कर दें, ठीक है, क्योंकि नॉन रिपीटेशन का केस है, तो टू, दो बचे। अब इस जगह को फिल करने के कितने तरीके हैं, दो तरीके हैं, यानी कि दो में से कोई एक बंदा बैठ सकता है, तो यहाँ पे दो फुट कर दीजिए। अब इसमें से एक माइनस करें, एक बंदा बचा और एक ही सीट बची है, तो आखिरी ऑप्शन क्या हो जाएगा कि वो आखिरी बंदा जो होगा वो लास्ट पर्सन यहाँ पे बैठ जाएगा। अब इन गिवन ऑप्शंस को आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, Five four three two और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका रिजल्ट आ जाएगा वन ट्वेंटी वेज। कितना आ जाएगा? वन ट्वेंटी वेज। अब अपने ऑप्शन से मिला के देखें कि वन ट्वेंटी वेज कहाँ पे आ रहे हैं। पहला ऑप्शन है वन ट्वेंटी वेज, मैच कर गया, आपने इसको ही टिक कर दिया, तो ये आपका एमसीक्यू सॉल्व हो गया। इस सॉल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिएगा अपने पास। इसके बाद अब लास्ट एमसीक्यू की आने पड़ते हैं ट्वेंटी। इसमें कह रहा है if modulus of x less than one, x की कीमत वन से छोटी है, then one plus two x plus three x square plus four x cube किसके बराबर होगा। बेसिकली तौर पे ये बाइनोमियल सीरीज है, चैप्टर नंबर एट, एट पॉइंट फाइव का टॉपिक है। आपने इस बाइनोमियल सीरीज को जो है बाइनोमियल थ्योरम के अंदर बंद करके लिखना है। अब इसका तरीकेकार देखते हैं। इस सोल्यूशन को मैं रिमूव कर रहा हूं। अब जरा देखते हैं इसकी ट्रिक इस तरीके से है, जैसे वन प्लस टू एक्स लिखा हुआ है plus three x square plus four x cube and plus one. इसकी ट्रिक हम इस तरीके से बना लेते हैं कि आपके पास एक ब्रैकेट लगाइएगा इस तरीके से। पहला नंबर तो बाइनोमियल सीरीज में होता है वन, ये वन यहां पे लिख लीजिए। दूसरी टर्म जो होगी उसका कोफिशिएंट हटाकर जो वेरिएबल होगा वो लिख लीजिए। अब रह गया है साइन का डिसाइड करना और पावर का। तो याद रखें अगर ये प्लस की सीरीज है, प्लस की सीरीज है तो यहां पर आएगा माइनस, यहां पे आएगा माइनस, प्लस की सीरीज है तो बीच में लगाएंगे माइनस। अच्छा, और क्या करेंगे, जो सेकंड टर्म होती है जैसे टू एक्स, इसका जो भी कोफिशिएंट होगा उसको माइनस में पावर बनाकर लिखेंगे। तो ये प्लस का टू है, इसको माइनस टू कर दूंगा मैं। तो ये पूरी बाइनोमियल सीरीज इस बाइनोमियल थ्योरम में बंद हो गई। अब आप देखिए इसको ऑप्शन को मिला के देखें कौन सा ऑप्शन से लाई कर रहा है, ये लास्ट ऑप्शन से लाई कर रहा है वन माइनस एक्स की पावर माइनस टू। जब आप इसको बाइनोमियल सीरीज के फॉर्मूले वन प्लस एक्स की पावर एन से एक्सपेंड करेंगे दोबारा तो वापस यही शक्ल आ जाएगी। तो इसका मतलब है last option is the right option. तो इस तरीके से आपने इस mcqs को सॉल्व कर लिया, वो सॉल्यूशन आपके पास है, इसको नोट कर लीजिएगा।
और इसके साथ ही स्टूडेंट्स मैं अपना आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आज के लेक्चर में जो mcqs मैंने आपको समझाए हैं वो अच्छी तरह समझ में आ गया होगा आपको। और एग्ज़ाम के दिनों में आप जब ये वीडियोस देखेंगे तो आपको इंशाअल्लाह ताला एग्ज़ाम में बहुत हेल्प मिलेगी। इसके साथ ही मज़ीद mcqs के सोल्यूशन को जानने के लिए, सवालात के सोल्यूशन को जानने के लिए, पास पेपर के सोल्यूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करें, इसको लाइक कीजिएगा। ये आपका अपना चैनल है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।